एक तरफ फिलिस्तीनी लोगों से आंखों में आंखें डालकर पूरी शिद्दत से लड़ती Israel आर्मी की महिला जवान है, तो दूसरी तरफ West Bank के jenin शहर से उठता धुआं है। हवाई हमले, गोलीबारी और घायलों की चीख पुकार है। jenin से जान बचाकर भागते लोग हैं। एक हफ्ते पहले तक ऐसा दिखने वाला jenin कैंप अब खंडर शहर की तरह दिख रहा है। तबाही का ये मंजर गवाह है इस बात का कि ये शहर दो दशकों बाद फिर से जल उठा। Israel आर्मी की कार्रवाई में अब तक दर्जनों फिलिस्तीनी मारे जा चुके हैं। Israel के ऑपरेशन ने jenin में रिफ्यूजी कैंप को लगभग तबाह कर दिया। मौजूदा हालात की तुलना दूसरे इंतिफादा यानी विद्रोह की खूनी जंग से की जा रही है। आखिर रिफ्यूजी कैंप पर आक्रामक सैन्य कार्रवाई के पीछे Israel का मकसद क्या है? फिलिस्तीन में 20 साल बाद Israel का सबसे बड़ा हवाई हमला क्यों करना पड़ा? हमास के खिलाफ नेतन्याहू का operationbreakwater क्या है? नमस्कार, मैं rajeev choudhary. मध्य प्रदेश के पेशाब कांड, यूएसए से पन्नू की मौत की अफवाह की खबर और यूसीसी पर राजनीतिक तू तू मैं मैं के बीच Israel के प्रधानमंत्री नेतन्याहू का operationbreakwater की खबर कहीं ना कहीं दब कर रह गई। आखिर हमास और Israel के बीच क्या है ये जंग जो एक सांप और नेवले जैसी है? एक की जरा सी चूक और दूसरे का अस्तित्व समाप्त। ये Israel के अस्तित्व की लड़ाई है या हमास की जिहाद का ऐलान? चर्चा में आज Israel की फुल इनसाइड स्टोरी। दरअसल Israel के पूरब और जॉर्डन नदी के पश्चिम में बसा है West Bank. Israel जॉर्डन सीमा पर बसा यह इलाका दुनिया का सबसे खतरनाक इलाका माना जाता है। यही मौजूद है jenin कैंप। कई दिन पहले Israel सरकार ने तेरह हजार नए घरों के लिए परमिट जारी किया था। इसके विरोध में हमास ने एक यहूदी बस्ती के पास चार इजरायली नागरिकों की गोली मारकर हत्या कर दी थी। इस घटना के बाद Israel जो राजनीतिक अस्थिरता का शिकार है, वहां सरकार पर जवाबी कार्रवाई का दबाव बढ़ गया। इन चार नागरिकों की मौत से Israel की सरकार और सेना भी सख्ते में आ गई और शुरू हुआ operationbreakwater, जिसमें तीन जुलाई को रात के एक बजे jenin के रिफ्यूजी कैंप में चीख पुकार मच गई। इजरायली सेना ने यहाँ ड्रोन से भारी बमबारी की। ये फिलिस्तीनी आतंकी संगठन हमास का गढ़ है। इस रिफ्यूजी कैंप में करीब आधा किलोमीटर के दायरे में अट्ठारह हजार से ज़्यादा लोग रहते हैं। Israel के हजारों सैनिकों ने इस कैंप को निशाना बनाकर कम से कम दस ड्रोन अटैक किए। अगले दिन तक इलाके में गोलीबारी और विस्फोट की आवाज़ सुनाई देती रही। हम यूट्यूब की पॉलिसी के चलते हमले की सभी फुटेज नहीं दिखा सकते, लेकिन आपको बता दें कि घायलों की संख्या इतनी थी कि मरीजों से भरी एम्बुलेंस थोड़ी-थोड़ी देर में रिफ्यूजी कैंप के बाहर निकल रही थी। jenin कैंप पर हमले के बाद इजरायली सेना और फिलिस्तीनी आतंकी संगठन हमास, उसके साथ ही jenin ब्रिगेड के बीच घंटों गोलाबारी चलती रही। इजरायली सेना का कहना है कि आतंकी संगठनों को निशाना बनाकर यह हमला किया गया है। ये ऑपरेशन कब तक चलेगा, इस बात की कोई गारंटी नहीं है। 20 साल पहले भी इजरायली सेना ने फिलिस्तीनी शहरों पर जमकर हवाई हमले किए थे। पाँच साल चली जंग में कुल मिलाकर तीन हज़ार फिलिस्तीनी और एक हज़ार इजरायली नागरिकों की मौत हुई थी। अब एक बार फिर Israel और फिलिस्तीन के बीच इस जंग ने 20 साल पहली याद ताज़ा कर दी है। jenin में रिफ्यूजी कैंप को तबाह कर दिया गया। इलाके में मौजूद घर, सड़कों और कारों का मलबा हर जगह फैल गया। इससे पहले सोमवार को फिलिस्तीन के आतंकी संगठन ने Israel को तबाह करने की धमकी दी थी। इसके बाद मंगलवार देर रात गाजा पट्टी से Israel पर मिसाइल फायर की गई। हमलों को देखते हुए Israel में अलर्ट सायरन बजाया गया। आयरन डोम को एक्टिवेट कर दिया गया। इजरायली मिलिट्री ने गाजा से आए पाँच रॉकेट को मार गिराने की पुष्टि की। इसके बाद सेना ने गाजा पट्टी और हमास के ठिकानों पर दोबारा एयर स्ट्राइक की। इस पर Israel के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि इस तरह के हमले आतंकवाद के खिलाफ हमारी लड़ाई को रोक नहीं सकते। इस खूनी जंग के बीच एक बार फिर से सवाल बनकर उभर रहा है कि आखिर इस्लामिक आतंकी संगठन हमास चाहता क्या है और उसे पीछे से किसका सहारा मिल रहा है। क्या Israel हमास से जीत जाएगा या मुस्लिम देशों की मदद से हमास Israel का अस्तित्व मिटा देगा? असल में टाइम्स ऑफ Israel के अनुसार हमास में करीब सत्ताईस हजार लड़ाके कहो या आतंकी है। इन्हें छह रीजनल ब्रिगेड में बांटा गया है। इसकी 25 बटालियन और 106 कंपनियां हैं। इनके कमांडर बदलते रहते हैं। हमास में चार विंग है। मिलिट्री विंग के चीफ है इज्जुद्दीन अल कासिम। पॉलिटिकल विंग की कमान इस्माइल हानिया के हाथों में है। इस विंग में नंबर दो पर है मूसा अबू मरजूक और एक और नेता है खालिद मसाल। इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए ये मुस्लिम ब्रदरहुड यानी छप्पन मुस्लिम देशों पर निर्भर है। दरअसल जो लोग Israel फिलिस्तीन विवाद से ज़्यादा वाकिफ नहीं है उनके लिए हमास नया नाम हो सकता है। Israel इसकी तुलना अलकायदा और इस्लामिक स्टेट से करता है, लेकिन सच्चाई ये है कि हमास को जन्म देने वाला भी इजराइली है। ठीक वैसे जैसे तालिबान को अमेरिका ने खड़ा किया, फिर तालिबान की मदद से अलकायदा बना, और दोनों मामलों में एक चीज़ कॉमन है और वो ये है कि तालिबान हो या हमास, ये उन देशों के लिए मुसीबत बन गए जिन्होंने इन्हें खड़ा किया। साल 1948, इस साल एक नए देश के रूप में Israel का जन्म हुआ। ये जगह थी इस्लामिक देशों के बीचों बीच। इस कारण जन्म लेते ही इस्लामिक देश Israel को आंखें दिखाने लगे। सबसे बड़ा दुश्मन बना फिलिस्तीन, जो Israel को डिप्लोमेटिक लेवल पर आंख दिखा रहा था। Israel को जब लगा कि डिप्लोमेटिक लेवल पर वो फिलिस्तीन के सामने कमज़ोर पड़ रहा है तो 1970 के दशक में उसने फिलिस्तीन के कट्टरपंथी संगठन को उदारवादी फिलिस्तीन नेताओं के विरोध में खड़ा कर दिया। हालांकि हमास की औपचारिक स्थापना उन्नीस सौ सतासी में मानी जाती है, लेकिन उससे पहले वो चोरी छिपे काम कर रहा था। हमास ने अस्तित्व में आते ही फिलिस्तीन की लिबरल लीडरशिप को धीरे धीरे किनारे कर दिया और खुद फिलिस्तीनी आंदोलन का झंडा बरदार बन गया। Israel के लिए सिरदर्द भी बन गया। Israel के पूर्व जनरल यित्ज़ाक सेजेव ने एक बार कहा था कि जहर से जहर मारने की नीति एक ऐतिहासिक गलती थी। इजरायली सरकार ने यित्ज़ाक को हमास के लिए बजट भी दिया था। इसका अफसोस उसे आज भी है। हमास Israel के हाथों से निकला तो हमास को तुर्की और कतर से फंडिंग मिलने लगी। हमास के एक नेता खालिद मैसाल ने तो कतर में बाकायदा इसका दफ्तर भी खोल दिया था। ईरान भी हमास को हथियार और पैसा देने लगा। ईरान भी Israel का विनाश चाहता है। हालांकि ईरान शिया मुल्क है, जबकि अरब वर्ल्ड सुन्नी है, लेकिन काफिर Israel के लिए शिया सुन्नी एक हो गए। आज हमास का लक्ष्य है कि वो Israel के उन हिस्सों पर कब्जा करना जिनमें ज़्यादातर फ़िलिस्तीनी है और एक स्वतंत्र देश के रूप में खुद को स्थापित करना। हालांकि हमास को ज़्यादातर मुस्लिम देश पत्थरों से जंग लड़ने वाला संगठन कहते हैं, लेकिन सच्चाई क्या है ये आप इन दिनों जारी जंग से देख सकते हैं। उनके पास हज़ारों रॉकेट भी है और लॉन्चर भी है, आधुनिक हथियार भी है और फॉरेन फंडिंग भी है, लेकिन ये सही है कि अब भी Israel की ताकत के सामने ये बिल्कुल बौने हैं। अब Israel की ताकत के चलते उसे ज़्यादा मदद भी नहीं मिल पा रही है। हर बार झड़प में हमास को ही नुकसान हुआ। इस बार भी उसके छह कमांडर मार गिराने का दावा Israel की तरफ से किया गया। Israel के प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने कहा है कि ये लड़ाई अभी ख़त्म नहीं हुई, हम हमास और फिलिस्तीन पर नज़र बनाए हुए हैं, वो छिप नहीं सकते, उन पर कब कहाँ हमला करना है ये हम तय करेंगे। साथ ही ये लड़ाई कब ख़त्म होगी इसका फैसला भी Israel ही करेगा।